बाबाजी मैं अपने और अपने साथियों के फायदे के लिए एक बात पूछना चाहता हूँ कि जैसे शिक्षा के शित्र में पढ़ाई में अगर ध्यान किंद्रित ना हो तो मन को भटकाव से बचाने के लिए कोई अगर स्पेशल प्रानायाम ये योगावरा हो ऐसा कोई योगा या प्रानायाम बताईए बाबाजी देखो भाई मन तो बहुत चंचल होता ही है भटकता है अब उसको भी ट्रेंड किया जाता है मन को तो मन दो तरे से ट्रेंड होता है एक तो प्रानायाम ध्यान से और दूसरा विचार शक्ती से एक तो हम प्रानायाम करें ध्यान करें तो उससे स्वभायू करूप से मन का नियांतरन आता है ये तो उसकी प्रैक्टिस हो गई कि आप कपाल भाती अनुलोम बिलोम कीजिये पांची मिनट में आपका मन्शान्त हो जाता है स्वासों पर ध्यान कीजिर खाली लंबा स्वास ही चल रहा है न ऐसे चार-पास स्वासों को ऐसे देखते हैं तो मन शांत हो जाता है ये उसका एक प्रोसीजर है जो है विभारिक तोरपन और दूसरा ये है कि अपने मन में हमें एक द्रड़ विश्वास रखना चाहिए कि मुझे अपने जीवन में अशुब का स्वागत नहीं करना कोई भी गलत बात को अपने भीतर प्रश्ण नहीं देना उसको अमंत्रित नहीं करना उसका स्वागत नहीं करना तो जैसे ही कोई negative thought आता है उसको उसी समय हटा दे हम क्या करते हैं जब भी कोई ऐसा लुभावना वीचार आता है जिसमें सुरू में ऐसा लगता है हाट ठेक है ऐसे सोचते रहो जैसे जह है बच्चा है उसके मन में दो तीन तरह के वीचार आते हैं यंग स्टर्स के एक तो लड़का लड़कियों को एक दूसरे के प्रति विपरीत लिंग का आकर्शन और उसमें आदमें खोता जाता है और पागल हो जाता है फिर दूसरा पैसे के बारे में मेरे पास इतना पैसा होना चाहिए इतना यह गाड़ी होनी चाहिए यह ऐसा मोबाइल होना चाहिए ऐसे कपड़े होने चाहिए, ये सब होना चाहिए, तो दूसरा उसको सुविधाओं का जो है लालच, फैसिलिटीज का लालच, तो किसी भी तरह का ये जो लालच मन में आता है, चाहिए वो धन का लालच आए, चाहिए वो शरीर का वासनाओं का लालच आए, इन सबसे अपने मन को कंट्रोल में रखना मico점 नहीं जाना इस तरह हूं तो जैसे एक बर शुरू कर दिया पर वो चैन सुरू हो जाती है और उस चैन में आदमे फिर ऐसे फस जाता है जैसे मकड़ी अपना जाल बनाती है खोधी फस जाती है फिर आज में निकन नहीं पाता है तो एक ही विचार रखें मन में कि मुझे अशुब का स्वागत करना ही नहीं बुरे विचार का स्वागत करना ही नहीं किसी भी लालत का स्वागत नहीं करना है उसको अपने भीतर जगह ही नहीं देनी एक बार भीतर आ गया ना फिर तो फसेगा धन्यवाद बाबा जी